तो हेलो, आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग। Crime Tak के पूरे परिवार का एक बार फिर स्वागत है आज की कहानी में। अभी अभी कुछ लोग पूछ भी रहे थे कि आज कहानी है कि नहीं है मेल पे। हाँ बिल्कुल है, कभी कभी ऐसा इत्तेफाक होता है जब काम ज़्यादा हो या कुछ और चीज़ें आ जाती हैं। हालांकि अभी अभी एक नया डेवलपमेंट भी है, भारत रत्न का ऐलान किया गया अभी, और ex president of India doctor Pranab Mukherjee, Nana Deshmukh, Nanaji Deshmukh और म्यूज़िक लेजेंडरी भूपेन हज़ारिका, इन तीनों को भारत रत्न देने का भारत सरकार ने फैसला किया। तो अभी यही खबर चल रही है। हालांकि मेरा अपना जो पर्सनल मानना है कि भूपेन हज़ारिका जी को शायद ये भारत रत्न बहुत पहले मिलना चाहिए था, क्योंकि संगीत की दुनिया में जो उनका रोल रहा है, जो योगदान रहा है, वो बहुत बड़ा है और उन्होंने संगीत को एक अलग मकाम पे पहुंचाया। लता मंगेशकर जैसी जो सिंगर थी वो भी उनकी बहुत बड़ी फ़ैन, और एक से एक गाने भूपेन हज़ारिका के जो मतलब आज भी अच्छे लगते हैं। तो इन तीनों को भारत रत्न मिला है और इसका ऐलान अभी अभी हुआ है, सारे न्यूज़ चैनल पे ये भी ब्रेकिंग खबर चल रही है, तो मुझे लगा आपसे शेयर करूं। तो इस साल तीन तीन भारत रत्न दिया गया है। और अब कहानी की बात, आज की कहानी थोड़ी सी मतलब अगर टीवी पे दिखाते तो कहीं ये लिखना पड़ता कि कुछ तस्वीरें आपको विचलित कर सकती हैं, तो ये कहानी भी थोड़ी सी वैसी है, तो बच्चे इसे ना सुने क्योंकि उससे थोड़ा सा अजीब सी सोच आती है। लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि उस तरीके से ना बताऊं आपको, जो फैक्ट्स है लेकिन वो सारे आपके सामने रखूं। बात 2001 की है, अभी महाकुंभ चल रहा है इलाहाबाद में और ये उसी शहर की कहानी है। 2001 में एक इलाहाबाद से एक अखबार निकलता है आज, ये डेली न्यूज़ है, दैनिक अखबार है, डेली न्यूज़पेपर है। तो इसके वहाँ पे चीफ रिपोर्टर एक हुआ करते थे जर्नलिस्ट धीरेन्द्र सिंह। तो 17 दिसंबर की रात अपना काम खत्म करने के बाद कायदे से धीरेन्द्र सिंह को घर पहुंचना चाहिए था, लेकिन वो घर पहुंचते नहीं है। घर वाले इंतज़ार करते हैं, दफ्तर फ़ोन करते हैं, साथियों को फ़ोन करते हैं, बट कोई पता नहीं चलता। मोबाइल स्विच ऑफ। फिर लगता है कि कई बार कई काम के सिलसिले में लोग इधर उधर चले जाते हैं, नहीं बताते हैं, तो घर वालों ने कहा चलो कोई नहीं, अगले दिन लौट आएगा। लेकिन अगले दिन भी कोई ख़बर नहीं, और तमाम जानने वालों से, तमाम दोस्तों से, हर एक जगह से पूछ लिया जाता है। फिर ये लगता है किसी स्पेशल असाइनमेंट पे कोई ख़बर पे निकले हों, तो जो बॉसेज हैं ऑफिस के वो भी बताते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है। तो इस चक्कर में करीब 24-48 घंटे गुजर जाते हैं, धीरेन्द्र सिंह का कोई पता नहीं चलता। आखिर में थक हार कर धीरेन्द्र सिंह के घर वाले पुलिस स्टेशन में गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखा देते हैं।
अब जब गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखाते हैं और चूँकि एक छोटे शहरों में जो अखबार और ये सारे जो जर्नलिस्ट होते हैं, इन सब का दबदबा बड़े शहरों के मुकाबले ज़्यादा होता है। तो एक जर्नलिस्ट के लापता होने की खबर जब पुलिस स्टेशन तक पहुंचती है, फिर अखबारों में भी खबर छप जाती है इस रिपोर्ट के बाद तो अब पुलिस पे भी प्रेशर पड़ जाता है कि उस जर्नलिस्ट को ढूंढो। और पुलिस फिर छानबीन शुरू कर देती है थोड़ा एक्स्ट्रा इसमें एफर्ट करते हुए। जब पुलिस छानबीन करती है तभी इसी दौरान पता चलता है कि इलाहाबाद के आसपास से ही पिछले कुछ सालों में करीब पंद्रह बीस लोग गायब हुए हैं और कुछ महीनों में दो चार गायब हुए हैं। वो सारे उन लोगों का जो प्रोफाइल था वो बहुत ख़ास नहीं था, आम लोग थे, तो शायद इसीलिए पुलिस ने भी मेहनत नहीं की उन्हें ढूंढने की और वो केस ऐसे ही फाइलों में ही पड़ा रहा। लेकिन जब धीरेन्द्र सिंह एक जर्नलिस्ट की तलाश शुरू हुई पुलिस ने की, तब इन केसेस के बारे में भी उसके सामने सारी चीज़ें आई। तब पुलिस ने यह सोचना शुरू किया कि क्या कहीं इन गुमशुदगियों का धीरेन्द्र सिंह की गुमशुदगी से तो कोई ताल्लुक नहीं है। और इस तरीके से छानबीन होती रही, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। पुलिस की इंक्वायरी लगभग दो तीन दिन तक यूँ ही हर तरफ पूछताछ सब में निकल गया, लेकिन कोई क्लू नहीं मिला ऐसा। कोई ऐसी स्टोरी कर रहे हैं जिस पर धमकी मिली हो, कोई ऐसी दुश्मनी किसी से। सारे एंगल पे पुलिस ने जांच कर ली, कुछ पता नहीं चला। फिर लास्ट में पुलिस ने कहा कि चलो कॉल डिटेल से ही कुछ देखते हैं कि कुछ मिलता है शायद। तो धीरेन्द्र सिंह के मोबाइल के कॉल डिटेल को खंगाला गया। जब खंगाला गया तो उसमें एक नंबर ने पुलिस को थोड़ा सा शक दिलाया, और वो ये था कि इसलिए शक दिलाया कि धीरेन्द्र ने अपने मोबाइल से एक लैंडलाइन पे कॉल किया था और वो लैंडलाइन का जो नंबर था वो इलाहाबाद के पास एक नैनी जगह है वहाँ का था, और उस लैंडलाइन से वापस फिर धीरेन्द्र के मोबाइल पे भी कॉल आया और इसके बाद फिर वो मोबाइल हमेशा के लिए स्विच ऑफ हो गया। तो पुलिस ने जब ये लास्ट नंबर देखा तो वो पुलिस पहुंचती है, उस लैंडलाइन के नंबर का पता निकालती है और नैनी में उस जगह पहुंचती है। तो पता चलता है कि ये जो नंबर है ये एक फूलन देवी हैं, वहाँ की ग्राम सभा जो चुनाव होते हैं उसकी भी वो मेंबर हैं और उन्हीं का नंबर है ये। तो पुलिस जाकर पूछताछ करती है धीरेन्द्र सिंह के बारे में। तो फूलन देवी तो सारी कहती है कि मुझे कुछ जानकारी नहीं, लेकिन फूलन देवी की जो पति हैं राम निरंजन, पुलिस से जब पूछताछ होती है तो वो बताते हैं कि हाँ धीरेन्द्र सिंह को मैं जानता हूँ, मेरी दोस्ती रही है, चूँकि वो अखबार में मीडिया में पत्रकार हैं और मेरी बीवी चुनाव वुनाव लड़ती रहती है, तो इस वजह से। लेकिन मेरी आखिरी बात तीन चार दिन पहले हुई थी, उसके बाद मेरी कोई बातचीत नहीं हुई और वो कभी कभी फ़ोन कर लेते थे और इसीलिए उन्होंने उस दिन फ़ोन किया। तो पुलिस को भी पूछताछ के बाद कुछ ऐसी चीज़ पता नहीं चली जिससे वो कुछ शक करते हैं, या तो फूलन देवी पे या उसके पति निरंजन पे।
तो पुलिस बैरंग लौट आती है, उसके बाद फिर अपनी तफ्तीश को और तरफ, तमाम तरफ घुमाती है, लेकिन कोई सबूत, कोई क्लू, कोई जानकारी हाथ नहीं आती। इधर प्रेशर था मीडिया का, पत्रकारों का, उनका एक चीफ रिपोर्टर गायब, दिन बीतता जा रहा था, दबाव बढ़ता जा रहा था। तो पुलिस को लगा कि क्या करें, तो उन्होंने फिर से सारी चीज़ों को कहा कि रिविजिट करते हैं और सोचते हैं। तो एक अच्छे खासे जो आईओ थे इस केस के, उन्होंने अपना दिमाग लगाना शुरू किया और सारी चीज़ें <clears throat> पता करनी शुरू की। तो इस चक्कर में उन्होंने धीरेन्द्र किस के साथ साथ जो हाल में गायब हुए थे, जो लोग जिनकी रिपोर्ट दर्ज थी, उनके बारे में जानकारी लेनी शुरू की। तो जब उनकी जानकारी शुरू की तो पता चला कि इसी उसमें से एक जो था उसका नाम कालीचरण श्रीवास्तव था, वो कहीं गार्ड की नौकरी करता था। इसके अलावा एक अशोक और एक संतोष, ये दोनों ड्राइवर और क्लीनर थे, और एक मोइन। मोइन के बारे में ये था कि ये सम्मोहन शक्ति में बड़ा माहिर था, लेकिन इन चारों का अलग अलग कोई रिश्ता नहीं था। बाकी भी और जो गायब हुए थे उनके बारे में भी छानबीन की, लेकिन कालीचरण या फिर संतोष या फिर अशोक या फिर मोइन, इनकी गुमशुदगी में भी कोई आपस में तार नहीं जोड़ रहा था, न धीरेन्द्र से न इन लोगों से। पर छानबीन में एक चीज़ पता चली कि जो चारों गायब हुए थे ये बड़े ज़हीन दिमाग के थे, चाहे वो ड्राइवर हों, क्लीनर हों, पेंटर हों या फिर सम्मोहन करने की शक्ति हो, तो इनका दिमाग बड़ा तेज़ था। बस ये एक जानकारी थी। इसके बाद पुलिस अपना अंधेरे में तीर मारती रही, कोई जानकारी मिली नहीं। लास्ट में फिर ये है कि घूम फिर के पुलिस को एक चीज़ समझ में नहीं आता था कि आखिरी कॉल उस नैनी के गांव के उस घर में फूलन देवी के और राम निरंजन के क्यों, और वहाँ से कॉल वापस क्यों। अगर दूसरी चीज़ जिसने पुलिस के कान खड़े किए, फिर धीरे धीरे जब दिमाग ठंडा हुआ सोचना शुरू किया कि जो कॉल किया गया था आखिरी, जो धीरेन्द्र ने किया था, वो रात पौने बारह बजे किया था। अब उस नैनी इलाके के जहाँ पे ये इनका घर है, वहाँ पे रात पौने बारह का मतलब बहुत ज़्यादा अहम हो जाता है, इसलिए कि ये वो इलाका है जहाँ लोग सात आठ बजे सो जाते हैं, हर घर की बत्ती जो है वो बंद हो जाती है और लोग जनरली सुबह पाँच, चार पाँच छः बजे उठ जाते हैं। तो अब इस लाइन पे शुरू किया कि आखिर पौने बारह बजे फ़ोन करने की ऐसी कौन सी इमरजेंसी आ गई, और अगर ऐसी कोई इमरजेंसी थी तो धीरेन्द्र को अपने घर फ़ोन करना चाहिए था, अपने ऑफिस में अपने बॉसेस को, अपने कुलीग को करना चाहिए था, लेकिन उसने कहीं किसी को कॉल नहीं किया शाम से लेके उस पीरियड में, और पौने बारह बजे सिर्फ वहीं किया। पुलिस को लगा कि कुछ ना कुछ है, यहीं सुराग मिलेगा और कहीं से कुछ मिलना नहीं है। तो लास्ट में पुलिस फैसला करती है कि फिर से एक बार उसके घर में जाना है, राम निरंजन के, फूलन देवी के, और पता करना है। उसके बाद ये वहाँ उसके बारे में और जानकारी हासिल करनी है। तो पुलिस की टीम वहाँ जाने से अगले दिन जब जाती है तो अपनी कुछ टीमों को लगा देती है कि राम निरंजन और फूलन देवी की फैमिली के बारे में ज़रा ब्रीफ पता करो, क्या हैं ये लोग।
तो पता चला कि राम निरंजन एक ऑर्डिनेंस डिपो में ड्राइवर की नौकरी करता था। उसकी वाइफ गांव की पंचायत की चुनाव लड़ ही चुकी। लेकिन राम निरंजन में थोड़ी सी एक अजीब सी चीज़ थी। सरकारी नौकरी करता था, ड्राइवर था। उसकी बीवी का नाम फूलन देवी नहीं था पहले। ये फूलन देवी, उस फूलन देवी से कोई लेना देना नहीं है जो चंबल की डकैत हैं। कि बीवी का नाम कुछ और था, बट उसने फूलन देवी रखा नाम। और उसके दो बेटे थे और उसने उन दोनों बेटियों के जो नाम रखे हैं, उसने भी पुलिस को फिर हैरान किया, कान खड़े किए। एक का नाम रखा अदालत और एक का नाम रखा ज़मानत। ये उसके दो बेटों के नाम है, अदालत और ज़मानत, और बीवी का नाम फूलन देवी। तो पुलिस को लगा कि ये अजीब सा परिवार है। इसके बाद पुलिस घर पहुंचती है, फूलन देवी उनके बच्चों से बातचीत करती है, पूछताछ करती है अलग से, लेकिन कोई जानकारी नहीं मिलती। इसके बाद फिर राम निरंजन से पूछताछ करती है। अब जब राम निरंजन से पूछताछ करती है पुलिस, तो वो पहले तो यूं ही सब घुमाता रहता है। उसके बाद अचानक ही पूछताछ में कहता है कि पुलिस के सामने ही फरमाइश करता है कि मैं कुछ बताऊंगा लेकिन आप मुझे नहीं पकड़ोगे। दूसरी चीज़ उससे पहले ये कहता है कि मुझे एक कटोरी में दाल पीनी है। ये पुलिस में रिकॉर्ड में है बाकायदा स्टेटमेंट में। तो पुलिस को लगा कि पता नहीं क्या, चलो इसको दाल पिला देते हैं। वो उसने कहा नहीं, मुझे पूरे कुकर में दाल बनेगी और कुकर में भरा हुआ पूरा कुकर है, वो पूरी कुकर का दाल मैं अकेले पीऊँगा। <coughs> खैर, उसकी ये फरमाइश अजीब सी पुलिस पूरी करती है, कटोरी में बैठ के पूरे कुकर का दाल पी जाता है। उसके बाद वो पुलिस वाले से कहता है कि अच्छा, अगर मैं आपको कुछ बता दूं तो गारंटी है कि आप मुझे छोड़ दोगे। पुलिस वालों के पास कोई चारा नहीं, कुछ था नहीं। उन्होंने कहा चलो यही इसको लॉलीपॉप देते हैं। तो उन्होंने कहा ठीक है तुम बताओ। तो उसका कहता है कि अच्छा आप मेरे साथ चलो। तो अब नैनी में वो पुलिस की एक टीम को अपने साथ लेकर, जो गांव था उसके बाहर एक थोड़ा सा सुनसान इलाका था, एक खेत था और उस खेत के अंदर एक जगह पे एक कमरा बना हुआ था। वो खेत इसी का था और कायदे से उसको उसने फार्म हाउस का नाम दे रखा था, जहाँ पे वो अपना आता था, रहता था उस एक कमरे में। उसके बाद वो उस कमरे के पास ले जाकर उस खेत में पुलिस वालों को, और ये इसके पास एक गाड़ी थी जिस अपनी गाड़ी में ये ले गया था, और वहाँ ले जाने के बाद पुलिस की भी गाड़ी साथ थी, एक कमरे के पास जाता है और फिर वहाँ पे वो पुलिस वालों को जो बोलना शुरू करता है तो पुलिस वालों को यकीन नहीं होता है। वो ले जाके कहता है कि ये जो कमरा बना हुआ है और ये जो जगह है ये राजा कलंदर का है, और राजा कलंदर दुनिया का सबसे तेज़ दिमाग आदमी है, उसके दिमाग के आगे किसी का दिमाग कुछ भी नहीं है।
और उसको ढूंढना बड़ा मुश्किल है। और राजा कलंदर जो है वो इसी खेत में, इसी जगह पे अपनी अदालत लगाता है कभी कभी और उसके बाद अपना फैसला सुनाता है और यहीं सज़ा भी देता है। ये सुना रहा कहानी, पुलिस वाले सुन रहे हैं, उनको लग रहा है कि पता नहीं ये क्या बेवकूफ़ी की बातें कर रहा है। अब ये राजा कलंदर कहाँ से आ गया बीच में? मैं तो राम निरंजन के साथ लेकर आया, उनको लगा कि ये कुछ बताएगा, लेकिन वो अब एक कैरेक्टर राजा कलंदर ले आया और बता रहा है कि वो बड़ा ज़हीन इंसान है, इसका दिमाग बहुत तेज़ है और इसी जगह, इसी फार्म हाउस में वो अपनी अदालत लगाता है, यहीं सज़ा सुनाता है, यहीं सज़ा देता भी है। ये कहते कहते वहीं पे एक बोरी पड़ी हुई थी और वो बोरी के अंदर हाथ डालता है और बोरी के अंदर से जब वो हाथ निकालता है तो उसमें एक सर था। अब जैसे ही वो देखता है पुलिस वाले, वो मतलब वो हो चुका था कि ये क्या है, एक मतलब नरमुन टाइप। तो उसने बताया कि ये एक श्रीवास्तव जी का है, कोई एक श्रीवास्तव जी थे और जो जो पहले श्रीवास्तव जी एक जो आपको बताया कालीचरण श्रीवास्तव, पुलिस वाले मतलब हक्के बक्के, तब तक वो फिर दूसरी बार हाथ डाल के बाहर निकालता है, पूछता है ये क्या है, ये किसका है, तो कहते हैं ये मोइन भाई का है। अब दो सर, दो खोपड़ी उसके दो हाथ में। अब जैसे ही वो पुलिस वाले देखे उनकी तो हालत ख़राब। अब <coughs> उसने पेड़ की तरफ दिखाया तो कुछ पेड़ में जो खोपड़ी हैं कलर किए हुए वो टंगे हुए थे उसी फार्म हाउस में। अब पुलिस वालों ने जब वो देखा तो और भी जाहिर सी बात है, मैं तो चौंकना शब्द छोटा होगा, लेकिन अब एक एक करके सारी खोपड़ियां दिख रही हैं वहां पे। तो पुलिस ने पूछा कि ये सब भैया क्या है, तो उसने कहा ये सब राजा कलंदर ने किया है, राजा कलंदर बड़ा ज़हीन दिमाग इंसान है। तो उसने कहा कि अच्छा ये बताओ ये धीरेन्द्र सिंह जो जर्नलिस्ट पत्रकार हैं वो कहाँ हैं? तो उसने कहा कि राजा कलंदर ने उसे भी सज़ा सुनाई और उसे मारने के बाद उस उसकी जो लाश का कुछ हिस्सा है वो मध्य प्रदेश से लगता हुआ एक रीवा इलाका है वहाँ पे फेंक दिया। तो पुलिस को पहले तो यकीन नहीं आया, फिर उन्होंने कहा कि तुम्हें कैसे पता, उसने कहा मुझे मालूम है। तो उन्होंने कहा चलो वो जगह दिखाओ। तो वो पुलिस के साथ उस जगह पे जाता है रीवा के पास, और जहाँ पे बताता है कि वो धड़ पड़ा हुआ है बॉडी अलग अलग हिस्सों में, तो पुलिस को वहाँ से वो मिल जाती है। जब पुलिस को मिल जाती है तब फिर अब ये कंफर्म हो गया कि हाँ, एक तो धीरेन्द्र सिंह की मौत हो चुकी है, उसका कत्ल हुआ है, और ये भी कि ये जो भी राम निरंजन बोल रहा सब सच है। फिर राम निरंजन से पूछताछ होती कि तुमने सारी कहानी तो बता दी, अब ये बताओ राजा कलंदर कौन है। तो पहले वो इधर उधर घुमाता है, फिर पुलिस जाहिर सी बात अब इतनी सारी खोपड़ी और सारी चीज़ें देख के उसका दिमाग वैसे ही घूम चुका था। फिर सख्ती होती है तो पता चलता है कि राजा कलंदर कुछ और नहीं, उसी के दिमाग का वहम है, असल में राम निरंजन ही राजा कलंदर है।
अपने आप को राजा महसूस करने के लिए उसने अपना नाम राजा कलंदर रखा था, निकनेम। वैसे उसका नाम राम निरंजन था। और उसका शुरू से ही जो बर्ताव था, वो जिस तरीके से पला बढ़ा, तो ये पढ़ने लिखने में बहुत तेज़ नहीं था। और जब भी इसके सामने कोई ज़हीन दिमाग कोई लगता था कि जैसे घर में ही बोला जाता था कि वो देखो उसका लड़का कितना तेज़ है, पढ़ने में कितना वो है, उसका दिमाग कितना तेज़ है, उसकी नौकरी कितनी अच्छी लगी, ये चीज़ें वो सुनता था। और इसी के बाद फिर उसके दिमाग में ये बैठ गया और वो कहीं ना कहीं फिर उसी वजह से उसने अपना नाम राजा कलंदर रखा और उसने कहा कि बस मैं ही राजा हूँ, बाकी सब मेरे आगे कमतर है, सब बेकार है। और उसको गुस्सा बहुत आता था। तो एक बार जो पहली बार उसने क्या कि वो कहीं जा रहा था, गाड़ी में एक से लिफ्ट मांगी, लिफ्ट दी नहीं, वो उसी का दूर का जानने वाला कोई, उसने बस गुस्से में उसको मार दिया। मारने के बाद अच्छा, हर एक को ये बुलाता था अपने खेत में, उसी फार्म हाउस में। धीरेन्द्र सिंह के बारे में भी जब उसने बताया कि उसने उसको बुलाया और उसके साथ उसका एक साला था वक्षराज, वो दोनों उसने उस दिन दिसंबर का चूँकि महीना था, ठंड थी, तो उसने धीरेन्द्र को बताया कि कुछ काम है, कुछ खबर देनी है। आग के पास बैठा दिया, बोला आग सेको जब तक। तो आग सेकने पे ध्यान था, तब तक पीछे से वक्षराज आता, उसने देसी कट्टे से उसको गोली मारी, गोली मारी तो वो गिर गया। इसके बाद इन दोनों ने मिल के उसका सर काटा, सर अलग किया और बाकी की जो बॉडी है ले जाकर फेंक दी और सर वहीं पे अपने पास रखा। तो इसके बाद जब लिफ्ट नहीं दी फिर उसको भी मारा यहाँ लाकर, फिर उसके सर धड़ से अलग किए। धड़ को ये अलग अलग जगहों पे फेंक देता था या फिर उसी खेत में दफना देता था, लेकिन सर को कभी फेंकता नहीं था। ये हर सर के ऊपर बात में एक तो पहले इसका ये था कि इसने किस्सा सुनाया पुलिस वाले को कि एक कायस्थ था, तो उसको ये था उसके दिमाग में कि कायस्थ लोग जो है जात के वो बहुत ब्रिलियंट होते हैं, दिमाग के बड़े तेज़ होते हैं। तो उसने सिर्फ इसलिए कि ये कैसे तेज़ होते हैं दिमाग के, एक कायस्थ को उसने बुला के इसी तरह मारा, उसकी बॉडी सब फेंक दी। उसके बाद उसका सर से वो जो उसका मेन था सर इसलिए रखता था कि एक तो उसका ब्रेन का जो है वो सूप बनाता था और वो पी जाता था कि इससे मेरा ब्रेन तेज़ होगा। और उसने लगभग ऐसे ही किए सारे के साथ। और उसके बाद जो खोपड़ी होती थी उसको वो कलर कर देता था और उसके ऊपर बाकायदा ना लिखता था, ये कायस्थ की है, ये मुस्लिम की है, ये पंडित की है। जितनी खोपड़ी थी उस पर रिटर्न में सब हिंदी में लिखा हुआ था। और उसके बाद उनको वो उसी फार्म हाउस में वहाँ पे पेड़ पे टांग के रखता था।
जब ये सारा खुलासा हुआ, पुलिस के पैरे तले ज़मीन निकल गई, फिर पुलिस ने घर में तलाशी ली तो इसके घर से एक डायरी मिली। उस डायरी में चौदह पन्ने भरे हुए थे, बाकी के आगे के खाली थे। और जो चौदह पन्ने थे, उन हर पन्नों में सिर्फ दो ही चीज़ें थी, एक नाम लिखा होता था, जाति लिखी होती थी और क्रॉस मार्क होता था। तो उस डायरी में चौदह नाम थे और चौदह के चौदह के आगे क्रॉस थे। तो इसका मतलब था कि उसने चौदह कत्ल रिकॉर्ड पे किए। जो पहला नाम था वो कालीचरण श्रीवास्तव का था और जो चौदहवां नाम था वो धीरेन्द्र सिंह का था, जो जर्नलिस्ट आज के अखबार के। हालांकि पुलिस से पूछताछ में उसने कहा कि करीब उसने तीस लोगों को मारा है। पुलिस ने उसके कहने पे बहुत जगह पे सारी वो भी की, लेकिन कोई इतने तीस के सबूत मिले नहीं, क्योंकि उसने जो डेट बताया था वो बताया था नाइन्टी टू से टू थाउजेंड के बीच उसने ये सारे चीज़ों को अंजाम दिया। टू थाउजेंड वन में धीरेन्द्र सिंह को उसने मारा और धीरेन्द्र सिंह को मारने की जो वजह थी वो बाकी तेरह से अलग थी। उसने कहा कि कहीं ना कहीं उसे शक हो गया था कि धीरेन्द्र सिंह उसकी इस जो किलिंग है उसके बारे में उसे कुछ भनक लग गई, उसे जानकारी मिल गई है, तो वो उसका भांडा फोड़ कर देगा, अखबार में खबर छाप देगा। इस डर से उसने धीरेन्द्र सिंह को अपने रास्ते से हटाया, वरना बाकी के लिए उसका सिंपल यही था कि इन लोगों का दिमाग तेज़ है, इसीलिए जो उसने ड्राइवर और क्लीनर को मारा था उनका दिमाग बहुत तेज़ था। जो मईन को मारा था उसके सम्मोहन की शक्ति से वो बड़ा प्रभावित था कि इसका दिमाग तेज़ है। कालीचरण श्रीवास्तव का दिमाग बहुत तेज़ था, वहाँ के जो आसपास के लोग कहते थे, इसलिए उसने भी शिकार बनाया। तो इस तरीके से बाद में फिर पुलिस ने ऐसे चौदह लोगों को आइडेंटिफाई किया उस डायरी के आधार पर। फिर मुकदमा चला, दो हज़ार एक में ही चार्जशीट दाखिल की गई और करीब ग्यारह साल तक मुकदमा चलने के बाद निचली अदालत ने दो हज़ार बारह में राजा कलंदर और उसके साले यक्षराज दोनों को उम्र कैद की सज़ा सुनाई। हालांकि चौदह चौदह कत्ल के मामले थे, लेकिन उसके बाद और अजीब कत्ल था जो मतलब एक तरह से ये आदमखोर था। अदालत ने बाकायदा अपने जजमेंट में भी है कि आदमखोर था कि कत्ल करने के बाद, और इसने ये भी बताया कि वो जो खोपड़ी थी वो इसलिए रखता था, उसको एक ट्रॉफी की तरह रखता था कि देखो मैंने ये ये ऐसे ऐसे लोगों को मारा है जिन जिन के दिमाग इतने तेज़ थे, और वो सजा के रखता था और उसने वहीं फार्म हाउस पर रखा हुआ था। वो सारी खोपड़ियाँ बरामद हुई, डायरी मिली और ये सारे जो है, और शुरू में उसने एक्सेप्ट भी किया, लेकिन बाद में जब मामला कोर्ट में गया तब उसने कहा कि नहीं मैंने कोई कत्ल नहीं किया, और आखिर तक वो मना करता रहा। लेकिन शुरुआत में उसने अपना पूरा कन्फेशन जो था उसका, बल्कि वो तो बीस तीस कह रहा था, लेकिन खैर अदालत ने बाकी तमाम सबूत और इन चीज़ों को रखते हुए आखिरकार दो हज़ार बारह में इन दोनों को उम्र कैद की सज़ा सुनाई और ये आज भी दोनों जेल में हैं और अपनी सज़ा भुगत रहे हैं।
सीरियल किलिंग की कहानी बहुत सारी ऐसी है, लेकिन ये इसलिए डिफरेंट है कि ये पुलिस के भी हिसाब से, अदालत के भी हिसाब से बेवजह कत्ल करने के लिए कोई वजह होनी चाहिए, इसके लिए कोई वजह, कोई दुश्मनी कुछ नहीं थी। ये सिर्फ अपनी दिमागी फितूर के लिए कि मेरा दिमाग तेज़ हो और मैं वाकई राजा कलंदर की तरह राजा बनूं, बहुत शक्तिमान बनूं और मेरी बुद्धि, मेरे दिमाग के लोग कायल हों और उसके आगे कोई टिक ना पाए, सिर्फ इसलिए लोगों का कत्ल करता था और उनके फिर BRAIN का सूप बनाकर सुबह सुबह पीता था और उनके सर को जो है वो ट्रॉफी की तरह अपने फार्म हाउस में रखता था। ये थी कहानी राजा कलंदर उर्फ राम निरंजन की। अब इससे जुड़े हुए कुछ सवाल दीपक तो बताओ।
सर दिव्यांशु राज जी पूछ रहे हैं अगर वो सर लटका देता था तो किसी को खेत में सर दिखता नहीं था? क्या उसकी फैमिली को इसके बारे में पता था?
इसमें एक चीज़ और थी कि जब वो जो खोपड़ी लटकाता था तो वो फ़ौरन ताज़ा ताज़ा नहीं, आ, जैसे आप देखेंगे मेडिकल स्टूडेंट्स या फिर बाहर में आजकल जैसे महाकुंभी चल रहा है प्रयागराज में, तो बहुत सारे इस तरह के नरकंकाल रखते हैं तो असली और नकली का पता नहीं चलता। तो ये उस तरीके से, और उसको एक तो पेंट कर देता था वो अलग अलग कलर में, ग्रीन, ब्लू, वाइट, रेड, इस तरीके से, तो वो पता। अब दूसरा वहाँ पे आम लोग कोई मिलने जुलने जाता नहीं था, और वो पेड़ों में ऐसा उसने रखा हुआ था कि वो आप वहाँ पे कोई जाए ध्यान से देखे तो पता चले, और वो प्राइवेट प्रॉपर्टी, तो कभी कोई गया नहीं, किसी ने देखा नहीं, और घर वालों को इसकी भनक नहीं थी। मतलब इस पूरे मामले में उसकी वाइफ जो है फूलन देवी और दोनों बच्चे, उनको किसी को जानकारी नहीं थी। लेकिन हाँ, बाद में फिर उसकी बीवी ने भी एक बयान दिया था कि थोड़ी सी उसके दिमागी उसको लेकर उसे भी होता था कि अब एक अच्छी खासी बीवी का नाम उसको बदल के उसने फूलन देवी किया, दो बेटे पैदा हुए तो एक का नाम अदालत और एक का ज़मानत। वो इसलिए कि वो ख़ुद को राजा मानता था और उसका ये था कि अदालत भी उसकी, ज़मानत भी वो देगा, सज़ा भी वो देगा, सुनवाई भी वो करेगी, ये उसकी पूरी सोच थी।
सर फ़हीम मंसूरी जी का सवाल है और कई लोगों का सवाल है कि सम्मोहन शक्ति को आप थोड़े से आसान शब्दों में बता सकें तो क्या चीज़ है?
आ, असल में मतलब ये कहते हैं कि किसी को अपने बस में कर लेने की बात होती है, वो आँखों के ज़रिए कुछ ऐसा होता है, लेकिन मुझे डिटेल में बहुत इसकी जानकारी नहीं है। आ, इसको हिप्नोटाइज कहते हैं शायद, है ना?
हाँ हिप्नोटाइज कर देना।
हाँ, हिप्नोटाइज कर देना। ऐसे कुछ गैंग दिल्ली में हैं और मुझे मतलब यकीन नहीं होता, लेकिन इतनी सारी क्राइम हो चुकी कि ऐसा गैंग काम कर रहा था कि एक बूढ़ी औरत जा रही है और अचानक एक सामने से लड़का आया और उसने नमस्ते किया और उसने कहा कि ये आप सब मुझे उतार के दे दीजिए, और उस औरत ने सब कुछ उतार के दे दिया और उसको कोई एहसास नहीं, और वो लेके चला गया। थोड़ी देर के बाद फिर अचानक वो होश में आती हैं, मतलब चलते ही ये होश गुम है, और फिर कहती हैं कि ये क्या हो गया, मैंने तो किसी को दे दिया। तो ये एक तरह का सम्मोहन है और शायद ये कहीं मतलब एग्जिस्ट भी करता है साइंस में भी। लेकिन ऐसा एक गैंग दिल्ली में अभी हाल में, मतलब लास्ट ईयर 2018 की और 17 की बात बता रहा हूँ, काफ़ी एक्टिव था और उसने कई ऐसे विक्टिम आए जिन्होंने पुलिस को बयान दिया कि एक घर में आया, उसने दरवाज़ा खटखटाया, मुझसे पानी मांगा, उसके बाद अचानक कहता है ये ये चीज़ें आप दे दीजिए, और वो दे दिया। और ये बाकायदा उनके कैमरे पर रिकॉर्ड इंटरव्यू है।
तो उन्होंने कहा हमें कुछ एहसास ही नहीं, हमें कुछ पता ही नहीं चला। तो मतलब ऐसी चीज़ें शायद होती हैं।
सर आशीष सोनी जी का सवाल है सर वो क्या किसी बीमारी का शिकार था या समाज ने समाज के ताने बाने ने उसे पागल बना दिया था?
आ नहीं, पुलिस ने इस बारे में देखिए, एक तो दो चीज़ें थी, एक केस बड़ा नाजुक हो जाता है अगर जैसे ही पता चले कि ये दिमागी संतुलन ठीक नहीं था, ये दिमागी रूप से बीमार था, तो फिर अदालत आप उसको सज़ा देने में थोड़ी सी नरमी बरतती है और कई मुजरिम इसका फ़ायदा उठाते हैं। तो पुलिस ने उसके सारे टेस्ट कराए थे, सब कुछ था, वो बिल्कुल अच्छी खासी सरकारी नौकरी कर रहा था, ड्राइविंग करता था, ड्राइवर था और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में काम कर रहा था। तो उसकी कोई ऐसे लक्षण नहीं थे जिससे वो दिमागी रूप से बीमार दिखे। हाँ, बस एक वो था उसके अंदर कुछ जिसकी वजह से वो बेवजह लोगों को मारता था।
सर जेपी पटीदार जी का कहना है कि राजीव दीक्षित की जो जांच दोबारा पीएमओ ने कराने की कही है तो इस पर आपका क्या विचार है?
आ, देखिए अभी तो शुरुआत है, अब हालांकि जांच दोबारा होगी तो फिर मैंने इसकी आपको पहले बताई थी कि जांच करने के लिए बाकी सारे गवाह और बाकी चीज़ें तो मिलेंगी, लेकिन कोई विटनेस विटनेस तो है नहीं। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ जिससे आप नतीजे पे पहुंच सकते हैं, पोस्टमार्टम हुआ नहीं, तो जब पोस्टमार्टम हुआ नहीं, पोस्टमार्टम रिपोर्ट है नहीं, तो अब इतने सालों बाद कौन कैसे तय करेगा या फैसला लेगा कि वो दिल का दौरा था या जहर से मौत हुई थी, क्योंकि कुछ तो है ही नहीं। तो अब जो भी है, या तो कोई ऐसा विटनेस आए जिसके अगर ये मर्डर है तो सामने उसके मर्डर हुआ है और वो प्राइम विटनेस हो, तब तो समझ में आता है। लेकिन मुझे उम्मीद कुछ भी नहीं है इसलिए कि पोस्टमार्टम इसमें हुआ नहीं, पोस्टमार्टम रिपोर्ट कोई है नहीं, तो किस बेस पे आप बताएंगे कि ये नेचुरल डेथ था या फिर ये मर्डर था।
सर आकाश तिवारी जी कह रहे हैं कि सर मैं इलाहाबाद से हूँ, ये घटना मेरे बगल की है और आपने कहा था कि आप कुंभ मेले में आएंगे और हमसे ज़रूर मिलेंगे, तो आपसे मिलना चाहते हैं।
आ, आकाश जी, मैं पक्का जब भी आऊँगा ज़रूर मिलूँगा आपसे इलाहाबाद में। अभी तो बहुत भीड़ है इलाहाबाद में और इतने लाखों लोग पहुंच रहे हैं, तो कभी तसल्ली से आपके पास आता हूँ। Thank you.
Sir Akhil Dubey ji का सवाल है सर अगर आपसे पूछा जाए कि आपको पांच ऐसे बड़े अपराधियों की सूची बनानी है जो अब भी भारत के सबसे बड़े अपराधी हैं, जो पुलिस के पकड़ से भी दूर हैं, तो आप किसे किन किन का नाम देंगे?
ऐसे तो बहुत सारे भरे हुए हैं, लेकिन अगर मैं एग्जैक्ट करके तो नाम नहीं बता सकता, लेकिन एक नाम तो बता ही सकता हूँ सीधे पहला, और वो है डी कंपनी के सीईओ दाऊद इब्राहिम। जाहिर सी बात है हमारे लिए सबसे बड़ा सरदर्द 93 से भागा हुआ और उसको पकड़ के लाना एक मतलब एक अभी तक तो नाकाम कोशिश ही है, लेकिन दाऊद के आने से बहुत सारे भांडे फूटेंगे हिंदुस्तान में, जो बाकी नेक्सस है उसका भी पर्दाफाश होगा।
सर विष्णुदेव चौरसिया जी का कहना है सर प्रणाम, मेरा नाम विष्णुदेव है, क्या जेल में बंद कैंडिडेट अगर इलेक्शन जीतता है तो उसकी सज़ा कम होती है और जेल में बंद कैंडिडेट को इलेक्शन कमीशन क्यों अलाउ करती है इलेक्शन के लिए?
आ, विष्णु जी, ऐसा कुछ नहीं है कि जेल में अगर कोई कैदी रहते हुए इलेक्शन जीतता है तो सज़ा कम नहीं हो सकती, क्योंकि वो कानून का अपना काम है सज़ा देना। हाँ, अब तो खैर दूसरा कि अगर आप सज़ा याफ्ता हैं तो आप तो चुनाव लड़ ही नहीं सकते, लेकिन आपके ऊपर मुकदमा चल रहा है, आप अभी विचाराधीन कैदी हैं, अदालत का फैसला नहीं आया, तो आप चुनाव लड़ सकते हैं और जीतते हैं तो आपके उस केस से उसका कोई लेना देना नहीं है। बस ये होता है कि कई बार स्पीकर की स्पेशल इजाज़त के साथ आप लोकसभा या विधानसभा की कार्रवाई में जाकर हिस्सा ले सकते हैं। बाकी आपके जुर्म या आपके उस जुर्म के लिए कितनी सज़ा होगी उसका इससे कोई मतलब नहीं है।
सर जगदीश पटेल जी का कहना है कि हिप्नोटाइज एक साइंस है जो रियल में होती है लेकिन ये सब पर काम नहीं करती है।
हाँ नहीं बिल्कुल, मैं, मैंने वही कहा कि ये सम्मोहन है एक साइंस और ये एग्जिस्ट करता है। और मतलब मैंने तो चूँकि एक गैंग ने पूरा दिल्ली में कोहराम मचा दिया था इसलिए भी पता है, लेकिन ये ये कला जिसको आती है उसी को आती है।
सर एक मोहम्मद जिशान जी चाहते हैं कि ददुआ की कहानी सुनाएं आप।
जी जिशान साहब, मैं ददुआ की कहानी आपको जल्दी सुनाता हूँ और पूरी डिटेल में सुनाता हूँ।
सर रवि प्रकाश जी बहुत देर से कोशिश करें कि आप उनका नाम ले लें।
रवि प्रकाश जी नमस्कार, कैसे हैं आप? आज मैं एक लिस्ट भी बनाया था, भूल गया लाना है, चलिए।
सर चंद्र प्रकाश जी पूछें सर ये रेयरेस्ट ऑफ रेयरेस्ट केस में आता है, फिर इसमें फांसी क्यों नहीं हुई अब तक? क्रूज देख
हाँ मतलब चंद्र प्रकाश जी मुझे भी इसमें हैरत है कि इतने लोगों का एक साथ, मतलब एक सीरियल किलिंग, SERIAL KILLER, और वो भी अजीब फितूर, अजीब दिमागी रूप से उसने जिस तरीके से कत्ल किया, फिर जिस तरीके से आदमखोर भी इसमें रहा वो, और उसके बावजूद भी उम्र कैद की सज़ा, मुझे नहीं मालूम ऐसे क्या ग्राउंड थे जिसकी वजह से उसकी सज़ा कम हुई। लेकिन अभी तो ये कोर्ट में ऊपर भी जाएगा मामला, 2012 में ही एक तो 11 साल लग गए निचली अदालत को ही, तो देखिए हो सकता है अभी हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में शायद ये फैसले बदलें।
सर कई लोग कह रहे हैं और खासकर जन्म जन्म टोपीवाल जी कि हमारे साढ़े चार लाख सब्सक्राइबर हो गए हैं, आपने कुछ कहा नहीं अब तक।
आ, टोपीवाल जी बिल्कुल ये सब आप लोगों का प्यार मोहब्बत है। फिर मैंने किसी को मेल पे भी लिखा था, आ, जब से एक तो आप लोगों ने कहा, मैंने ये बोलना ही छोड़ दिया कि आप crime tak सब्सक्राइब करो, क्योंकि crime tak सब्सक्राइब हो सकता है, फैमिली सब्सक्राइब नहीं की जा सकती। तो ये भी मुझे ख्याल आया। तो अब परिवार बस हाँ ये है कि इससे लगता है कि परिवार फैमिली आपकी बड़ी हो रही है, तो जैसे जैसे बड़ी होती जाएगी वैसे वैसे जिम्मेदारी भी बढ़ती जाएगी। तो बस ये अगर बढ़ रही है तो इसके लिए मैं नहीं बल्कि आप लोग इसके हकदार हैं, आप लोग इसके ज़िम्मेदार हैं। तो बस इसी तरह अपना प्यार देते रहिए।
सर भागलपुर राइट्स के बारे में 1989 के।
हाँ मैं भागलपुर राइट्स के बारे में भी ज़रूर आपको सुनाऊंगा कहानी।
सर कश्मीरी पंडित के ऊपर भी।
कश्मीरी पंडित के बारे में भी थोड़ा सा, एक्चुअली एक तो आज दिल्ली में ये था कि कल चूँकि 26 जनवरी है, परेड है, तो उस परेड के दौरान में हमेशा दिल्ली में बहुत थ्रेट रहता है और ये हर साल 15 अगस्त 26 जनवरी को एक रूटीन सा बन गया है। तो आज जैश का टेररिस्ट भी पकड़ाया जिसने कुछ दिल्ली के इलाकों की बाकायदा उसने रैकी कर रखी थी और वहाँ वहाँ उसका इरादा था ब्लास्ट करने का। तो हम सब उसी में बिज़ी थे। वारदात में रात ग्यारह बजे आज इसी पे शो भी है, तो आप देखिएगा। तो हमारे लिए जब भी इस तरह की चीज़ें आती हैं पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी या कोई फेस्टिवल, तो हम लोग बस यही सोचते रहते हैं कि ऐसा कुछ हो ना बुरा, जिसकी वजह से फिर एक तो भागना दौड़ना पड़े और उसके बाद पता नहीं कितने दिनों तक यूं ही चलता रहे। तो हम लोग दुआ यही करते हैं कि इस तरह की चीज़ें, इस तरह के क्राइम ना हो, और इसीलिए पुलिस के साथ साथ हम लोग भी अलर्ट रहते हैं चौबीस घंटे कि कहीं से भी कभी भी कुछ फ़ोन ना आ जाए।
सब
तो उन्हीं चीज़ों में बिज़ी थे इस वजह से भी।
सर विक्रम गौर शर्मा जी कह रहे हैं कि सर वो मॉर्निंग में आपको कॉल करेंगे और आप उठा लेना क्योंकि उसके बाद आपकी एमडी को भी कॉल करेंगे।
आ, विक्रम भाई नमस्कार। शायद ये हमारे विक्रम भाई भी क्राइम के फैमिली के मेंबर हैं और जहाँ तक मैं सही कह रहा हूँ ये अभी तक लंदन में थे, शायद हिंदुस्तान आने के लिए ये आ भी चुके होंगे और इन्होंने मेल लिखा था। और पता नहीं अगर मैं ये भी सही हूँ तो इन्होंने ये भी लिखा था शायद इनकी शादी है और शादी में इन्होंने दावत भी दी है। तो अगर ये सारी बातें सही है विक्रम भाई तो ज़रूर कोशिश करेंगे। और फिर हम पूरी क्राइम टीम फैमिली की तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई और welcome to India.
Sir princess Diana के ऊपर मालविका गोस्वामी जी कहानी सुनना चाहती हैं।
जी मालविका जी, प्रिंसेस डायना के ऊपर मैं जल्दी कहानी सुनाऊंगा और मैं कोशिश करूंगा नेक्स्ट वीक ही सुनाऊं।
सर आसिफा रेप कश, जो स्टोरी
हाँ, वो वो भी आसिफा की भी कहानी मैं सुनाऊंगा जल्दी।
सर कई लोगों का कहना है कि कई लोग आपकी वारदात नहीं देख पाते, लेकिन ये crime tak की कहानी सुन के बहुत इन्फॉर्मेटिव लगती है और उन्हें मज़ा बहुत आता है।
Thank you very much. मेरी भी कोशिश होती है, वारदात चूँकि एक अलग फॉर्मेट है और वो न्यूज़ चैनल टीवी पे आता है, उसमें बहुत सारी चीज़ें बंदिशें होती हैं, वक्त की कमी होती है, लेकिन यहाँ पे आपके साथ ना वक्त की कमी है, ना बंदिश है, ना बाकी चीज़ें हैं, तो मैं खुल के कुछ भी बोल सकता हूँ, डिटेल में बोल सकता हूँ और जो वहाँ नहीं बोल सकता हूँ वो यहाँ बोल सकता हूँ। तो यहाँ की आज़ादी अलग है और मुझे भी इसलिए अच्छा लगता है आप लोगों से इस तरह से शेयर करते हुए, कहानी सुनाते हुए।
सर सब आपको हैप्पी रिपब्लिक डे कह रहे हैं।
आप सभी को भी हैप्पी रिपब्लिक डे। और इसी के साथ कल हम लोग मिलेंगे, कल सैटरडे है हालांकि, लेकिन फिर भी रात नौ बजे कहानी होगी, चाहे रिकॉर्डेड हो। और कल का दिन अच्छे से गुजरे, खुशी खुशी गुजरे और आप सब अच्छे रहें, यही दुआ है। तो फिलहाल इतना ही, कल मुलाकात होगी आपसे। Thank you very much.